तेलो एव्रीवन वेलकम बैक टु माई चैनल लिवलाइफ विपीना कैसे हो आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होगे और आज मैं आप लोगे साथ एक बहुत अच्छा ब्लॉक शेयर करूंगी मतला मैं बहुत टाइम से बोल ली थी कि इसको करना है तो आज अपना माय का होम तूर वह मैं आपको करा चुकी। जब मैं अपने माय के गई थी तो जिस लोगों ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी हो तो उसको देखना। बाकी मैं डिस्क्रिप्ट्रवाक्स में डाल दूंगी उसका लेंक और आज मैं आप लोगों को सफ्राल वाला ब्लॉक शेयर करूंगी उसका होंटूर क्योंकि बहुत टाइम से डिले हो रहा था कि आज करूंगी आज करूंगी लेकिन बस हो यह नहीं पा रहा था तो क्योंकि अब हमारा नया घर भी जो है वो लगभग बनकर तयार हो चुका है जो फिनिशिंग का का में ब सब्सक्राइब ना कर पाऊं लाया सी डेली के डेली डिले होता रहे तो वस और क्योंकि यार इस घर से मेरी यादे भी बहुत सारे जूड़ी हुई है क्योंकि जब मेरी शादी को हो गए है साड़े पीन साल और मैं यहीं शादी होकर आई थी तो मुझे तरह से लगेगा न तो चलिए आपको दिखाती हूँ अपना चोटा सा प्याराज सा घर प्रेंड्स यह है हमारा घर का जो है में गेट यहां से एंट्री है यह देखिए और अब मैं नीचे से स्टार्ट कर रही है तो यहां से यह ढग घर स्टार्ट होता है हमारा और यह है ए कऊर्ड़ी ख ड़ाई में समामाई उस रहा न यह भूरुक्यंद नेरे direct हमारी गैलरी है और यह हमारा जो नया वाला गेट स्टील का गेट लगेगा इस बाल तो यह वो रखा हुआ है तो मैं तुझे जब लग जाएगा तब आप लोगे साथ शेयर करूँगी और यह यहां से यह ड्राइंडूम का रास्ता है और जो नीचे वाला कोर्शन है वो हमन जीना तो यहां से है उपर का और यह हमारा मंटी है यह शिक्षानल को हुआ है और देखो यहां से मंदिर हमारा साथ दिखता है मतला मुझे अपने मंदिर की मतला घर की सौरी यही चीज़ अच्छी नहीं कि सामने मंदिर सामने पार कोई टेंशन नहीं है तो यह और यह चोटी सी मम्ति का एरिया यह वाला और यहां ना हमने रख रखिए यह शूर्य कि जैसे कोई आये तो यहीं से अपने शूर ले ले और यहीं से बापस रखे थाकि फिर अंगन गंदा बगरा नहीं होता है यहां पर अपना सेनाटाइजर रखा हुआ है तो यह हमारी पूरी श इस बापनी शूराइ बना दी और अब अब यह से चलते हैं ऊपर तो यह स्टार्ट होता है एक हमारो ड्राइभ का जो रास्ता है वह दर्वाजा मलब यह लगा हुआ है डोर यह ताकि वह यह मतलब गैस अन्रों पढ़ समया थे यहीं से इसको मतलब गैस को अंदर ले ले और बाकी है यह यहां से शुल होता है तो फ्रेंट्स यह है हमारा ड्राइंग रूम छोटा सा ड्राइंग रूम है यह और यह है सेंटर टेबल यह पूरी मिरेर वाली सेंटर टेबल है यह लेकिन हमने पी कवर रखा हुआ है और इसमें सबस अच्छी बात पता है क्या है कि इ इनको भी यूज कर सकते हैं और हम इनको करते भी है यूज इसमें चारों तरफ हैं यह तो यह वाद अच्छी लगती है और जब नए घर कर राइंगर थोड़ा बड़ा है तो अच्छे से आ जाएगी क्योंकि थोड़ा छोटा है तो थोड़ी दिक्कत होती है फिर निकलने ग बनवा रखा ये और यहां पर हमारा छोटा वाला एड़ी लगा हुआ है ये बागी अभी हम इसको जादा यूज नहीं करते जो उपर है ना माई रोम में उसी को यह जादा यूज करते हैं तीन तो लोग हम यह रह रहे हैं तो उसमें क्या करें और इस जो वाल है इस पर हम और बाकी जो ये वाली वाल है इस पर भी देखो ये टेक्चर ये भी बड़ा सुन्दर सेर्फ टेक्चर बहुत प्यारा लगता ये और अगस को दो दोना एकदम क्लीन हो जाता है यहां पर में लगा रखी है और यहां पर है ये वाला ममी पापा की कश्मीर की फोटो देख है इसके कर्टन्स ग्रीन करके यह देखो यह रहां यह और यह बाहर वाला रास्ता यह वाला जो इस ना ट्राइंट्र में तीन डोर लगे हुए हैं एक यह वाला एक यह वाला और इक इधर यह और देखो यह हैं इसके कर्टन्स बीच में हमने कुछ कंट्रास में दिया हु फ्रेंट्स अब हम हम आते हैंग के बैड ड्रों में तो ममी के बैड पड़ा हुआ है ड़िकत oh no इदर मम्मी की है dressing table खड़ी हुई यह अधर यह पापा को अभी जो पोस्टिंग आई थे है तब यह बिला थी मम्मी को पापा को शील हुए है यह रख्यूई है यह यह और इधर है हमारा यह store इसी room में तो store को खेट के आई दिखाए है पुरा भरा हुआ है और ना इस room में ब और इधर है हमारी यह wardrobe और जो यह बीच में छोड़ी हुए नहीं है वाली तो जो छोड़ी है बीच में इसमें पहले मम्मी लोग बोलते हैं कि यहां पर हम अपना color tv के लिए रखी हुई थी कि पहले तो LED नहीं चलते थे तो color tv इसमें आ जाए उसके लिए छोड़ी हुई और इसमें भी हमने परपादर के जो हैं लगा रखे हैं क्योंकि परपादर का जो वाल है इसकी और अब हम बात करते हैं अपने इसकी लॉबी की यहां हमने अपना यह double door का फ्रेज है यह खड़ा किया हुआ है और यह साइड में है हमारा यहां मंदिर छोटा सा आप लोगो सजाया हुआ है और इसमें हमने ये वाला कर्टर्ण्स लगाए है मंदिर में यह ले यह बहुत पर लगता है मंदिर होच यह है मंदिर फिसको इस ता- effectivement किया हुआ है और किे बाद यहां है हमारी यह Eenаж मालिद्रिक आदिन टेवल और यह हमारा यह कोलाज पना हुआ है देखो यह अलग अलग जगह की पोटों मैं पास से दिखाओं। मद तो ही पास जा सकती है और इधर है ये मम्मी की फोटो कश्मीर की पुझाव एक सेकेंड न मैं इसको चड़ती हूं चेर पे ते फिर आपको आपको इसको दिखाती हूं ये पटनी टॉप की है हम लोग गए थे ये वारी जो पिक है ये पतनी टॉप की है हम लोग पतनी इवाली मेरी नदत की शादी और यह वाली व्याषम की गाए था ला दो हम लोग में भार गए तकि आ कि यह मेरा फर्स्स जब वर्थड़े था था हम लोग बाहर गयते तक की है और यह मेरी फ्रेंड की शादी की है तो यह ओवर ओर हुमारा यह कोलाज है बना हुआ और इधर भी हमने यह लगवाया हुआ है कोर्णर इसमें में चोटी चोटी चीज़ा रख रखी है यह इसको भी मैं भी पास से दिखाती हूँ तो यह कुछ इस तरह का हमारा यह है कॉर्णर बाकी आपने किचिन तो आपने मेरी बहुत बार देखी है यह हमारी किचिन तो किचिन को दिखाने के जादा दोर्वत नहीं है वैसे बहुत चोटी किचिन है और यह है अदर हमारा बाथरूम यह वाला और यह वाशिंग एरिया इधर इधर लगा हुआ है यह रा मिरर यह वाश मेश्मेंट चलिए अब चलते हैं उपर तो उपर है हम लोग का रूम यहां से चलते हैं उपर अपने घर की सब सची चीज लग करें मंदिल मतलब सुभाई दर्शन हो जाएं अब ना भी करना चाहो तब भी हो जाएं आप चलते हैं यहां आपने मेरा रूम तो बहुत अच्छे से देखा ही हुआ है तो उसको जादा कुछ दिखाने की ज़लूरत नहीं है यही मेरी ड् प्रेडी और यह हमारी सारे फूटो तो यह है मेरा रूम उसकी बाद एक सेकंड रूम भी है इसमें वह दिखाती हूं उसको ना हम दर्ट से जादा लूज नहीं करते हैं देखो यह है सेकंड रूम इसमें ना हमें खाली एक दिवान डाला हुआ है ताकि कोई आये तो अरा स्ट्रोर भी बना रखा है हमने और यह इसमें गर के पहने वाले कप्रे रख लेते हैं यह है सलाई मशीन कभी कभी ज़रूद पढ़ती है इसकी और यह है अल्मिरा यह तो बस जो हमारे यह वाला रूम है इसमें हमने इतनी चीज़े रख रखी है और देखो अगर ब्लू क में लौबी इरिया नहीं पर दो चेयर श्टूर अर्यारा ट्राइब और रखा हुआ है और यहां पर यह वाश विशन यह है जाल वाला एरिया यह देखो और यह है हमारा अटैच्छी लैट बाक तो यह है मेरा चोटा सा घर और ना मैंने यह वाला वाशिंग एरिया यह य तो आप लोगों ने मेरा देख लिया चोटा सा प्यारा सा होम चू बताना कैसा लगा आपको और चोटा सा है अभी घर और ना यह वाला जो घर है यह लोगों ने बहुत टाइम पहले का बना हुआ है यह तो 2001 या तू मैं यह लोग यहां शिफ्ट हुए थे और शिफ्ट भी क्या हुए थे मैं बताओ कि मतलब पापा बहार जो आप करते थे तो मुसली यह लोग बहार ही रहे हैं मतलब कुछ ताइम के लिए अपनी एजुकेशन के लिए मतलब मेरे हस्बंड और मिरी नरद जब य कर दो ना चल में थी तो फिर यह लोग भी अपने अपने अपनी लेयां के लिए आपा ममी बीपा पापा के साथ थी तो यह पूरा घर रेंट पर ही दे रखा था जो यह वाला जो हमारा प्रूर्षन है ना यह वाला दूसरा वाल दूंद तो मैंने वाशिंग इरिया बना तो अब वही है आप लोग समझते हैं कि रहेंट वाले तो पूरा ना घर का क्या करेते हैं तो यह इसलिए ना यह कुछ ऐसा हो गया था थोड़ा इसको सही करवाया तो जाकि थोड़ा अच्छा हो गया यह और बाकी यह जब मतलब घर बनाते हैं थोड़ा एक्सपीरियंस नह जाती हैं जैसे हम नया वाला घर बनवा रहे हैं उसके हम बहुत सारी चीज़े हमें सो समझ के बनवाएंगी कौन सी चीज कहां होनी चीए तो बहुत अच्छे से बनवाया है वो देखो मैं जब पूरा तयार होगा तब आपको उसका होम चुरू करवाऊंगी तो बस यह है मेरा चोटा सा घर तो आप लोग को पसंद आए तो मेरे ब्लॉग को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना